नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood news network पर, जहां हम आपको बॉलीवुड की ताज़ा और एक्सक्लूसिव खबरें सिर्फ आवाज़ के माध्यम से बताते हैं। आज के एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड एक्टर जॉन अब्राहम इन दिनों अपनी फिल्म वेदा को लेकर खूब सुर्खियां बटोर रहे हैं। जॉन अब्राहम और शर्वरी वाघ स्टारर यह फिल्म 15 अगस्त को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होगी। अब इसी बीच हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान जॉन अब्राहम ने शाहरुख खान और अजय देवगन पर निशाना साधा है। दरअसल पान मसाला और गुटखा का एड करने को लेकर जॉन अब्राहम का गुस्सा अजय और शाहरुख समेत टाइगर श्रॉफ पर भी फूटा और उन्होंने कहा कि ये लोग असलियत में मौत बांट रहे हैं। पान मसाला का एड करने पर शाहरुख खान पर फूटा जॉन अब्राहम का गुस्सा। रणवीर इलाहाबादिया के पॉडकास्ट में जॉन अब्राहम ने कहा कि वह अपने फैंस के लिए रोल मॉडल बनना चाहते हैं और वह कभी भी मौत नहीं बचेंगे। जॉन अब्राहम ने इंटरव्यू में कहा कि लोग फिटनेस के बारे में बात करते हैं और वही लोग पान मसाले का एड करते हैं। जॉन अब्राहम ने कहा, मैं अपने सभी को-स्टार्स को बहुत प्यार करता हूं और मैं उनमें से किसी का भी अपमान नहीं कर रहा हूं। मैं यहां अपने बारे में बात कर रहा हूं। मैं मौत नहीं बेचूंगा क्योंकि यह उसूलों का मामला है। जॉन अब्राहम ने आगे कहा कि मैं उन कंपनियों और उत्पादों को कभी सपोर्ट नहीं करूंगा जो इन्हें माउथ फ्रेशनर के तौर पर बेचते हैं। पान मसाला से होता है पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का कारोबार। एक्टर जॉन अब्राहम ने इस पॉडकास्ट के दौरान बताया कि हर साल पान मसाला से पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का कारोबार होता है। इस हिसाब से सरकार भी इन चीजों का समर्थन कर रही है। हालांकि अक्षय कुमार ने अपने इंटरव्यू में किसी भी स्टार को लेकर कोई गलत टिप्पणी नहीं की, बस केवल उन्हें इस तरह के विज्ञापनों से आपत्ति है। एंटरटेनमेंट न्यूज के अनुसार फिल्म वेदा में जॉन अब्राहम एक आर्मी अफसर का किरदार निभाएंगे, जिसका कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है। निखिल आडवाणी के निर्देशन में बनी फिल्म वेदा में अभिषेक बनर्जी और तमन्ना भाटिया भी लीड रोल में नजर आएंगे। जॉन अब्राहम की इस फिल्म को लेकर दर्शक बेहद ही एक्साइटेड हैं। इस फिल्म में दर्शक जॉन को एक्शन अवतार में देखने के लिए बहुत एक्साइटेड हैं। अपनी पसंदीदा एक्ट्रेस और शो के बारे में अधिक अपडेट के लिए Bollywood news network को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।